हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको किचन के कामों को कुछ कम करने के लिए एक दो टिप्स देना चाहती हूँ। जैसे आजकल मार्केट में अदरक खूब बहुतायत से मिल रही है तो हम इसको स्टोर कैसे करें एक साल के लिए? तो मैं इसको आपको बता रही हूँ। हमने ये अदरक ले लिया है। अदरक को इस तरह से इसको छील लेना है, बिल्कुल क्लीन करके इसको धो लेना है। धोने के बाद आप इसको छोटे-छोटे पीस में काट लें। ये ऐसे पीस काट के सभी अदरक को कर लें और फिर इसको है नहीं मिक्सी में इस तरह से पीस लें। ये मैंने मिक्सी में भी पीस लिया है। आप अगर आपको अभी डेली में यूज़ करना है इसको तो आप किसी कटोरी में, कांच की कटोरी में ढककर इसको फ्रिज में ऐसे ही रख सकते हैं और आपको डेली इसमें से जब अब भी आपको सब्जी बनानी है तो एक चम्मच डाल सकते हैं। अगर आपको एक साल के लिए इसको स्टोर करना है तो इसका तरीका ये है, ये जो आइस ट्रे होती है फ्रीजर में, इसमें आप थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डाल दीजिए और जैसे हम आइस जमाते हैं उसी तरह से ये जम जाएगी। ये मैंने ऐसे करके ये पीस जमा लिए हैं, देखिए।
क्यूब बनाने का ये फ़ायदा है कि आपको जितनी ज़रूरत होगी उतनी क्यूब आप बाहर निकाल कर इस्तेमाल कर सकती हैं।
ये सभी पीस ऐसे निकल जाएँगे। ये देखिए निकल गए हैं ये। तो आपको जब भी सब्जी बनानी है तो आप एक पीस को उसमें डाल दीजिए जमा के। आप इसको किसी भी पॉलीथीन में या फिर डब्बे में आप इसको बंद करके रख सकते हैं। और ये अदरक आपका ऐसे पिसा हुआ अदरक एक साल तक भी ख़राब नहीं होगा। मैं ऐसे ही स्टोर करती हूँ। तो फ्रेंड्स, आप मेरे इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।